Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप सबसे pizza Dough कैसे बनाते हैं उसकी रेसिपी शेयर कर रही हूँ। पिज़्ज़ा के डो के लिए मैंने हाफ कप ल्यूक वार्म दूध में two teaspoon active dry yeast add किया है और ईस्ट डालने के बाद टू टीस्पून चीनी भी इसमें ऐड कर दूँगी और दोनों को अच्छी तरह से मिक्स कर दूँगी। 10 मिनट के लिए साइड में ईस्ट को रख दूँगी। यहाँ पर मैंने हाफ के जी मैदा pizza Dough के लिए बाउल में ले लिया है। मैं यहाँ पर डो ईस्ट से बना रही हूँ। आप चाहें तो बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर से भी डो बना सकते हैं। इसके लिए हाफ के जी मैदा में one teaspoon baking powder, half teaspoon baking soda, half cup दही, वन टीस्पून चीनी, नमक और एक टेबलस्पून तेल के साथ आटा को गूँथ लें और आधा घंटा साइड में रख दें। हाफ के जी मैदा में मैंने one teaspoon garlic powder add किया है। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। मुझे पिज़्ज़ा का डो थोड़ा फ्लेवरफुल अच्छा लगता है, इसलिए मैं ऐड कर रही हूँ। मैं इसमें हाफ टी स्पून ओरिगेनो भी ऐड करूँगी। और half teaspoon basil. Basil, oregano और गार्लिक पाउडर बिल्कुल ऑप्शनल है। आप चाहें तो प्लेन डो सिर्फ चीनी, नमक, तेल और ईस्ट के साथ बना सकते हैं। अब सबको मिक्स कर देंगे। आटे के बीच में होल बना देंगे। मैंने जो ईस्ट फर्मेंट होने के लिए दिया था उसको ऐड कर देंगे। One tablespoon olive oil भी ऐड कर देंगे। ल्यूक वार्म पानी के साथ आटे को गूँथ लूँगी। आटा को मैंने गूँथ लिया है। ये देखिए, ये कितना स्टिकी स्टिकी दिख रहा है। लेकिन इसको 15 से 20 मिनट तक जब हम गूँथेंगे तो ये अच्छी तरह से सॉफ्ट डो तैयार हो जाएगा।
तकरीबन 15 मिनट तक आटा को गूंथने के बाद ये देखिए कितना अच्छा सॉफ्ट डो तैयार हुआ है। इसको बाउल में ट्रांसफ़र कर दूँगी। और मैं हाफ टी स्पून ऑलिव ऑयल इसके ऊपर स्प्रेड कर दूँगी। फिर मैं क्लिंग रैप से अच्छी तरह से सील करके इसको 45 मिनट तक के लिए किसी गरम जगह पे रख दूँगी। तकरीबन 45 मिनट्स के बाद मेरा पिज़्ज़ा का डो देखिए कितना राइज हो गया है। अब मैं इसमें से एयर निकाल लूँगी और एक बार फिर से गूँथूँगी और पिज़्ज़ा का डो पिज़्ज़ा बनाने के लिए तैयार हो गया।